Hello everyone, this is Sasang Singh and welcome back to my YouTube channel ISPoint West Way of Learning दोस्तों नमस्कार आज से फिर दाहिंदो की क्लास ISPoint के YouTube चैनल पर रिगुलर रहेगी स्वास्त की खराबी के चलते दाहिंदो की क्लास रिगुलर नहीं आ पाई रही थी इसके लिए हमें खेद है लेकिन आज से ये क्लास Is discontinuous रहेंगी तो दोस्तों आएए आज दाहिंदो की क्लास स्टार्ट करते हैं देखते हैं कि दाहिंदो नियूज पेपर में कौन कौन से एडिटोरियल आएं हैं और कौन से एडिटोरियल आपकी examination के द्रिश्ट से important हैं उसी का आज हम अनालिसिस करेंगे, विसलेसर करेंगे, जो दोस्तों नए होंगे, उनको घबडाना नहीं है, कैसे दाहिंदो एडिटोरियल को पढ़ना है, कैसे उसे समझना है, सब कुछ हम बारिकी से word to word उसकी मीनिंग बताएंगे, जिससे कि आपको समझ में आ जाएगा. सेम ऐसे ही जो पुराने लोग दाहिंदो की क्लास आईस परंड की यूटूब चैनल पर देख रहे हैं, उनको भी यदि ये समस्याएं थी, तो दाहिंदो की क्लास देखने के बाद उनकी समस्याएं दूर हो गई है, अंग्रेजी कर से पढ़ना है, अंग्रेजी नूज पे और इसमें बड़ी ही सुन्दर बात कही गई है, लिखा हुआ है दोस्तों कि पानी की तरह बनो, जो अपना रास्ता खुद बनाता है, ये आप लोगों ने भी अक्सर देखा होगा, कि जो पानी बहता है जब, पानी का जो फ्लो होता है, उसको एक मार्ग के एक राह की और पत्थर का तो ये नेचर ही है, उसका ये सुभाव ही है, कि किसी की भी राह में आकर के रोडा बन जाता है, एक अवरोध बन जाता है, तो आपको किसी की राह का अवरोध नहीं बनना है, आपको अपना रास्ता खुद बनाना है, और दूसरों को भी रास्ता देना है, तो दोस्तों इसी तरीके से आप अपनी पढ़ाई को अच्छे तरीके से करते रहें इसलिए आईस पॉंट की टीम आप सभी के लिए कारियरत है तो इस पॉजटिव इस्पृरिट के साथ अब हम आगी बढ़ते हैं और आज की फटा फट दा हिंदू की वेकैब नोट कर लेत हैं देखते हैं आज कौन कौन से वेकैब हैं जो आपको अभी एडिटोरियल में मिलेंगे इसलिए आप उसको पहले से ही नोट कर लेजिए तो कॉपी और फिन लेकर के रेडी हो जाईए अब हम आपको दा हिंदू की वेकैब नोट कराते हैं पहला वर्ड है इवैलुएट यह एक वर्व है और इसका मतलब होता है मुल्यांकन करना अकसर हम लोग सुनते हैं कि इवैलुएशन चल ला है मुल्यांकन चल ला है तो वही है इवैलुएट से ही बना है इवैलुएशन सेकेंड वर्ड है डिमॉन्स्ट्रेटिंग का मतलब होता है प्रदर्शन थार्ड वर्ड है Assigned जैसे अकसर हम लोग सुनते रहते हैं कि आपको ये कार ईसाइन किया गया है आपने किया या नहीं किया तो असाइन का मतलब होता है नियत या निरधारित करना या किसी को कोई काम सौंप देना कि भाई यो तुमको ही करना है तुमारा काम और कोई नहीं करेगा तो वहां हम कौन सा वर्ड यूज़ कर सकते हैं Assign का यूज़ कर सकते हैं Next word है Prosecution इसका मतलब होता है मुकदमा अक्सर हम लोग सुमते हैं कि भहे उनका उनके खिलाब मुकदमा चल ला है तो वहां हम मुकदमे के लिए Prosecution सब्द का वर्ड का यूज़ कर सकते हैं Next है Convicted Convicted एक Adjective है जो किसी भी आदमी की विशेशता बता रहा है कि ये आदमी कैसा है निर्दोष है या अपराधी है Convicted मतलब होता है अपराधी Having been declared guilty are a criminal offense by the verdict of a jury are the decision of a judge ये हुआ आपका Convicted ये आपकी दोस्तों फेहली स्लाइड है फटा फट इसका आप स्क्रीन साट ले लीजिए जिससे कि हम next slide की और move कर सकें और next word क्या है vocab में वो हम लिख सकें पढ़ सकें समझ सकें The Hindu vocab लिखते समय दोस्तों आपको बोलना भी है क्योंकि बोलने से कहीं न कहीं वो आपके mind में store कर जाता है और जब वो word आपके सामने आता है तो आपको ये पता चल जाता है हाँ इसकी meaning तो ये है क्योंकि मैंने इसको अल्रेडी पढ़ रखा है तो हो गया दोस्तों जितने भी लोग इस सेजन को देख रहे हैं फटा फट एक एक like तो दे दीजे और जो ही ISFund की YouTube चैनल को सबस्क्राइब नहीं किये हैं ISFund की YouTube चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें और well icon को प्रेस करना ना भूलें जिससे की ISFund की YouTube चैनल पर अपलोड होने वाली वीडियो की पहली सूचना आप तक आभी लंब पहुँच सके आईए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि next word क्या है next word लिखा हुआ है credibility credibility का मतलब होता है विश्वसनीता एक trust हम कह सकते हैं यह एक noun है ITY last में आया है the quality of being trusted and believed in किसी पर trust करना किसी पर belief करना credibility कहलाती है next word है accusations इसका मतलब होता है आरोप एक दूसरे के उपर आरोप लगाना कि हाँ तुमने ये काम किया है जबकि उकाम ना किया हो फिर भी या किया है तब भी तो आरोप प्रत्यारोप लगाना क्या कहलाता है accusations next word है proverbial ये एक adjective है इसका मतलब होता है कहावत जैसे कहते नहीं ये किससे कहानियां कहावतें कहावतें ये तो बहुत ही गाउं में प्रसिद्ध हैं तो उसके लिए हम proverbial सब्द का यूज करते हैं ये आपकी दूसरी slide थी दोस्तों फटाफट इस slide का screenshot आप लोग ले लीजी उसके बाद हम आगे move करेंगे दा हिंदू नीश पेपर की तरफ और वहाँ देखेंगे कौन-कौन से articles आए हैं और कौन से आपको पढ़ने हैं कौन से नहीं पढ़ने हैं और नहीं पढ़ने हैं तो क्यों नहीं पढ़ने हैं ये सारी चीजे मैं आपको बताऊंगा और जितने भी लोग नए हैं विनाह डर के बिना किसी संकोच के इस session को पूरा अंत तक देखेंगे तो आपको कैसे analysis करना है किसी भी editorial का अच्छे से समझ में आ जाएगा जो friends लोग आपकी तैयारी कर रहे हैं UPSC की, SSC की, bank की या फिर state PCS की उनके साथ भी session को जरूर share कीजिए WhatsApp पर, Facebook पर, Telegram पर जिससे की उनको भी इसका benefit मिल सके तो दोस्तों आई अब चलते हैं दाहिंदू newspaper की और और देखते हैं कि क्या-क्या उसमें आया हुआ है पढ़ने के लिए जी हाँ दोस्तों अब हम लोग आ चुके हैं newspaper वाले page पर और यहाँ आपका फहला editorial लिखा हुआ है no change, यानि कोई भी परिवर्तन नहीं इसका क्या मतलब है क्या कह रहा है यह editorial अभी जब हम पढ़ेंगे तो हमको भी अच्छे से पूरे में समझ में आ जाएगा और आपको भी अच्छे से समझ में आ जाएगा कि आखिर यह लेखक, संपादक कहना क्या चाहता है तो इसमें लिखा हुआ the EFATF EFATF एक यानी कि हम कह सकते हैं कि financial action task force है जो terror होते है जो आतंकवादी संगठन होते है उनको जो funding होती है उस पर यह निगरानी करता है observation करता है, investigation करता है इसका काम ही यह है तो इसको ले करके क्या कुछ कहा गया है और जैसा कि यह नेचर सही लग रहा है कि editorial terrorism को ले करके है आतंकवाद को ले करके है अभी जब हम लोग इसको अच्छे से पढ़ेंगे analysis करेंगे तो फिर समझ में आ जाएगा next article आपका है in glass go all eyes on 2030 नीचे लिखा हुआ है COP26 must focus sharply on reducing emissions till 2030 rather than on net zero 2050 which is to distant a goal यानि इसमें ये कहा गया है कि focus करना है COP क्या है ये है climate change conference जो की अभी होने वाली है जो इसकी party या है जो climate change करने की इस पास जो एक committee है जो समूह हुआ है इसकी meeting होने वाली है इसका एक conference आयोजित होने वाला है इसी October 31st से तो क्या कुछ है environment को ले करके ये article ये ही कह रहा है कि जो अपने ये carbon dioxide निकल ले है जैसे ये thermal plant है अभी कुछ दिन पहले ये समस्याई थी कि coal समाप्त हो गये है पुरा देश अंधेरे में चा जाएगा light नहीं आ पाएगी तो जो भी इससे producer निकल रहा है तो सर्चित हो रहा है इसको दूर करने का जो प्रयास है वो लेखा के ही कह रहा है कि ये 2050 तक नहीं होना चाहिए बलकि इसको 2030 तक ही इंड कर देना चाहिए समाप्त कर देना चाहिए तो विसेश रूप से आर्टिकल environment को लेकर के है आईए अब देखते हैं नेक्सट आर्टिकल कौन से है ये नेक्सट आर्टिकल आपका the only way to hold the VJP ये में रूप से political है ये political आर्टिकल है ये आपकी परिक्षा के लिए important नहीं है इसलिए इसको नहीं read करना है जानकारी के लिए आप read कर सकते हो लेकिन इसका exam से कोई भी लेना देना नहीं है next article आपका है mitigating a crisis this COP can add best incentive adaption that adds a transition toward clean energy यानि ये भी main roof से environment को ही लेकर की है तो आइए अब हम start करते है first article से और first article में ये क्या कहा गया no change क्या है और FATF का काम क्या है वो सारी चीज़ें इस article में आपको पढ़ने को मिल जाएगी तो आई ये start करते हैं वो कहव आप लोग अपने सामने खोल के रख लीजिएगा जिससे कि आपको आसानी से पढ़ने में कोई भी problem ना हो और हम लोग फटा फट एकदम बीना किसी difficulties के आसानी से पढ़ते हुए जी हाँ दोस्तों लिखा हुआ इसमें ऐसा कोई भी word नहीं होगा जिसकी meaning आपको नहीं पता होगी must मतलब चाहिए ensure मतलब सुने से investigation मतलब होता है जाच आफ पाकिस्तान कम्स आनी चाहिए to an effective an क्यों लगा हुआ है यहाँ क्योंकि यह जो अपना ववल्स होते हैं a, e, i, o, u इनके सामने यहनी इनकी जो सुरुवात होती है इससे पहले हम एक के लिए a नहीं लगाते हैं an का ही यूज करते हैं इसलिए देखिए effective तो इसमें e आया है जो की ववल्स हैं इसलिए यहाँ an का यूज हुआ है तो समझ में आ गया होगा दोस्तों effective मतलब प्रभावी conclusion मतलब होता है निसकर्स किसी भी चीज का किसी भी मुद्दे का आखरी पढ़ाव तक पहुँचना कि हाँ यह matter था और इसका यह निसकर से निकला हुआ इसका यह conclusion है soon मतलब होता है जल्दी तो इसमें एक एक word की आपको meaning पता है इसलिए इसको पढ़ने में और आसानी है तो यह article यह कह रहा कि the FATF FATF का मतलब मैंने आपको पता है इसका full farm होता है financial action task force जैसा की नीचे लिखा भी हुआ है किसको इनसे और करने मस्ट इनसे और यह सुनिस्चित करना चाहिए किसे FATF को that the investigation आप पाकिस्तान जो पाकिस्तान के against investigation चल लही है खोज में चल लही जाँ चल लही है comes to an effective comes मतलब आनी चाहिए to an effective conclusion soon एक प्रभावी निस्कर्ष पे जल्द ही जल्द पहुँचनी चाहिए यह सुनिस्चित किसे करना है FATF को financial action task force को यह सुनिस्चित करना है कि पाकिस्तान के खिलाफ जो भी जाँ चल लही है जल्द से जल्द एक प्रभावी निस्कर्ष पर पहुचनी चाहिए प्रभावी निस्कर्ष तक आनी चाहिए तो दोस्तों ऐसे ही आसानी से हम आपको पढ़ाएंगे बीना किसी hesitation के आपको पढ़ते रहना है हसते रहना जब भी आप पढ़िये तो हस करके पढ़िये हस्ते हुए एक प्रसन्न मुद्रा में पढ़िये क्योंकि कहा जाता है कि जब किसी काम की सुरुवात प्रसन्न होकर करते हैं तो निष्चित ही उस काम में हमें सफलता मिलती है इसलिए आपको भी हस्ते रहना है आईए अब हम स्टार्ट करते हैं और आगे बढ़ते हैं क्या कुछ है पढ़ेंगे इन एपैटियों आप इसको कह सकते हैं मतलब आफ इट्स डिसीजन उसका जो निर्ड़े है उसकी पुनुराबृत उसको दोहराए हुए ओवर दा पास्ट थ्री यर्स जो तीन साल पहले का निर्ड़े था उसकी पुनुराबृत में दा फाइनिंसियल एक्सन टास्क फोर्स सेड उसने कहा एफटी अपने कहा दैट मेंबर साफ 39 मेंबर गुरुपिंग जो 49 सदस्यों का एक समूह ता गुरुप था उसने ओोटेड ओट किया है मत दिया है to retain पाकिस्तान यानिक पाकिस्तान को रखा जाना चाहिए on its gray list ग्रे लिस्ट में ही रखा जाना चाहिए ऐसा कुछ spraw29 सदस्यों की एक समूह थी बढ़ाती हुए ऐसा कहा कि पाकिस्तान को अभी भी क्रेलिस्ट में रखा जाना चाहिए और ये चीजे 49 सदस्यों की जो समूँ होती उसने ओड करके कहा है अब देखी इसमें बताया गया कि FATF क्या करता है आपके मन में ये प्रशन आया होगा आखिर ये FATF है क्या तो मैंने आपको पहले बताया कि FATF का मतलब होता है Financial Action Task Force अब ये क्या करता है आगे इसमें देखी FATF which evaluates अभी मैंने evaluates का मतलब आपको बताया था मूल्यान का कारणा इसलिए हम दाहिंदू की जो वकैव होती है जो कुछ भी आसानी से पता रहे और आप उसको अच्छे से पढ़ सकें तो FATF क्या करता है which evaluates आखलन करता है मूल्यांकन करता है किसका countries का देशों का on efforts to check terror financing and money laundering यानि कि कौन सा देश किसको आतंकवारत के खिलाफ या आतंकवारत के सपोर्ट के लिए finance दे रहा है पैसे भेज रहा है इसका उमूल्यांकन करता है also placed turkey on the grey list याथे TF ने place किया, वहां रख दिया किसको रख दिया? Turkey को Turkey को भी grey list में रख दिया है क्योंकि वो भी आतंकवारत बढ़ावा देने के लिए वो funding करता था money laundering वाले case में कई बार उसका नाम भी आया है on the grey list and cleared और निकाल दिया किसे marisus को from it और marisus को इस list से वो निकाल दिया है यानि कि फिट ये जो की terror financing और money laundering करने वाले countryों का आकलन करता है उसने Turkey को grey list में रख दिया है और marisus को से निकाल दिया है the FATF found that Pakistan had cleared 30 of a total of 34 tasks assigned into batches the FATF found FATF ने पाया that Pakistan had cleared Pakistan ने पूरा कर लिया है clear कर लिया है क्या clear किया है 34 tasks 30 of total यानि 34 काम उसको दिये गए थे जिसमें से उसने 30 काम को कर लिया है और 4 काम बाकी है जो की 100 पे गए थे into batches दो batches में उसको 34 project यानि 34 work दिये गए 34 task दिये गए थे लेकिन उसमें से उसने 30 task ही complete किया है and would face another review in February 2022 और जो next जो दूसरा review होगा दूसरा जो परिक्चड़ होगा ओफरवरी 2022 में होगा in particular the FATF president विसेश रूप से the FATF president Marcus Player FATF के president कौन है ये आपकी current का question है आप से पूछा जा सकता है कि financial action task force के president अध्यच्च कौन है तो आप वहां कह सकते है Marcus Player FATF president Marcus Player said that Pakistan had failed Pakistan असफल रहा to resolve the single task यानि कि single task एक कारे को करने में वो असफल रहा उसको resolve नहीं कर पाया समाधान नहीं कर पाया that remains from the first wedge जो की पहले बैच का बचा हुआ था उसने 34 काम दो बैचों में सोपे हुए थे और जिसमें सो उसने सिर्फ 30 काम किया तो वही कह रहा है कि FATF के president Marcus Player कि Pakistan तो आसफल रहा failed रहा to resolve the single task single task एक कारे को resolve करने में आसफल रहा जो की पहले बैच का बचा हुआ था आप demonstrating जैसा कि अभी demonstrating का मैंने मतलब लिखवाया था तो फटा फटा आप लोग देखी demonstrating का मतलब क्या होता है जिससे कि आपको पढ़ने में कोई दिक्कत ना हो तो इसका मतलब होता प्रदर्शन after demonstrating that effective investigation ये प्रदर्शन एक प्रदर्शित करना है कि effective investigation प्रभावी जो निगराने जो जाँच है and prosecutions are being pursued और जो मुकदमा है prosecutions मतलब होता है मुकदमा है are being pursued against जारी रखा जाएगा किसके against the senior leaders of United Nations designated terror groups जो senior leaders है United Nations के और जो नामित आतंकवादी ग्रूप है उनके खिलाब जो भी action है वह जो भी मुकदमा है जो भी जाँच है वो अभी जारी रखी जाएगी अगर हम नई दिल्ली के perspective का मतलब होता है द्रिष्टी कोड अगर हम नई दिल्ली के द्रिष्टी कोड से देखें the most significant are these are जैसे मुहम्मत जो की chief है जैसे मुहम्मत एक आतंकवादी संगठन है इसके chief है मसूद अजहर यानि कि ये articles जो है विसेश रूप से terrorism के खिलाफ है terrorism को ले करके है terrorism के बारे में बता रहा है कि जो FATF है उसका terrorism को ले करके action क्या है और action कितना loose है कितना strict है उस सारी चीजें इस article में बताई जा रहे है जैसा कि आप लोग news channels भी देखते होंगे तो प्रधान मंत्री जो हमारे देश के है नरेंद मोदी जी जहां कहीं जिस भी country में जाते है ओ आतंकवाद को ले करके मुद्द जरूर उठाते है कियोंकि आतंकवाद किसी एक दीश की नहीं अपितियू संपूर्ण मानोजात के लिए एक खत्रा मड़ा रहा एक बहुत बड़ा खत्रा है तो अगर हम नई दिल्ली के द्रिश्टिकोर से देखें जो most significant है ओ कौन-कौन से है जैसा मुहम्मद एक आतंकवादी संगठन है जिसका जो चीफ है जो मुखिया है उसको हम कह सकते है मसूद अजहर है लसकरे तौईवा इसका जो चीफ है ओ है हाफिस साईद दाउद इब्राहिम और अदर कमांड और कंट्रोल चीफ और जो मुख्यों उसके कंट्रोल के अधिकारी है आफ टेरर ग्रूप्स आतंकवादी सबुहों के दाइट टार्गेट ओ टार्गेट इंडिया को ही कटते हैं इनके टार्गेट पे ही इंडिया रहता है कभी जम्मो कस्मीर में हमला करेंगे तो कभी सुनने में आता है 26 जनवरी की तैयारी हो रही उसके आतंकवादी संगठन हमला करने के डेल ही आये हुए है तो इन लोगों का जो ग्रूप है टेरर ग्रूप्स है इनके टार्गेट पे हमेशा इंडिया ही रहता है जिसके लिए एक जस्टिस होना चाहिए एक निड़ाय आना चाहिए फार्दा 26-11 जैसा कि आप लोगों पता होगा 26-11 का जो मुंबई में हमला हुआ था 2008 में एक IC 814 हाई जैक हुआ था 1999 में 1999 में एक विमान को उन्होंने कांधार में हाई जैक कर लिया था तंकवादियों ने और इससे भी बड़े बड़े अटेक्स हुए है और जम्मू और कस्मीर में तो बंबारी हमेशा चलती ही रहती है ये सारे जो अटेक हैं इंडिया के उपर टेरर ग्रूप से के इसके खिलाब भी आक्षन होना चाहिए इस इंडीड डिसेप्वांटिंग यह वास्तों में निरासा जनक है जो एफटीएफ की पाकिस्तान पर निगरानी है यह वास्तों में एक निरासा जनक है क्योंकि अगर सही रूप से निगरानी होती तो जो इंडिया में ये टेरर का अटेक हो रहा है ये चीजीं न होती यह दर्साता है कि FTF कहीं न कहीं लूजर है इसमें इन सालों में वो असफल लाया है क्या सुनिश्चित करने के लिए कि वाइल सम आप दीज लीडर्स है बीन ट्राइड कि इसके जो कुछ लीडर्स है जो नित्रत करता है जो नेतना है ट्राइड एन कन्विक्टेड का मतलब अभी आपको बताया था अपराधी ये एक अड्जेक्टिव है जो अपराधी वी दोसित हो गए है कहां पाकिस्तानी कोर्ट्स में फाइनिसिंग चार्ज के खिलाब हो अपराधी भी दोसित हो गए है क्योंकि वी तपोसित करते थे आतंकवाद को बढ़ाने के लिए नन आफ दिम उसमें से अभी किसी को एफिक्टली रूप से प्रोसीक्यूटेड नहीं किया गया है किसी को किसी के उपर मुकदमा नहीं चलाया गया है far violence in India जो इंडिया में उन्होंने हिंसा की इंडिया में उन्हों जो आक्रमर किया इसके खिलाफ किसी की उपर मुकदमा, prosecuted मतलब मुकदमा नहीं चलाया गया जब कि पाकिस्तानी कोर्ट ने उनको दोसी भी ठहरा दिया है कि ये बित्त पोसित करते हैं financial funding करते हैं ऐसा सब कुछ हुआ लेकिन फिर भी अभी तक उनकी खिला मुकदमा नहीं चलाया जा रहा है तो ये सब कहीं न कहीं FATF की ये लापरवाही सिद्ध करता है इतना ज़्यादा लंबित होना, देरी होना outcomes ये result लेकर के आता है ये बताता है जो पाकिस्तान की जो विश्वसनियता की कमी है आतंकवाद पर आइस टो दा FATF वो कहीं न कहीं FATF की जो उसकी यानि की सक्रियता होनी चाहिए प्रभाविता होनी चाहिए उसकी भी कहीं न कहीं कमी को दरसाता है तो दोस्तों ये first paragraph था आपको हमें लगता है कि सब कुछ समझ में आ गया होगा ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपको ना समझ में आया हो क्योंकि word to word हम आपको बता रहे हैं जो नए भी लोग होंगे उनको भी चीजें आसानी से समझ में आ रही होंगी अगर कुछ भी ऐसा है जो आपको समझ में नहीं आता है तो नहीं संकोच आप पूँच सकते हैं comment section में आ करके या फिर IS point के instagram पर आप message करके वहाँ अपनी आप समस्या का समाधान जान सकते हैं team IS point आप सभी के लिए हमेशा ततपर है आपकी सहायता करने के लिए आपका अध्यनकार सुचारूरूप से चलाने के लिए आईए अब हम next paragraph की तरफ move करते हैं और देखते हैं उसमें और आगे क्या कहा गया है despite Pakistan's failure to fulfill it's a task list यानि कि Pakistan असफल लहा है अपने task list को पूरा करने में इसके बावजूद भी यफट यफ प्रेसिडेंट has made उन्होंने यह कहा it clear उन्होंने यह असपस्ट रूप से कहा that they are not considering placing Pakistan on the black list वह पाकिस्तान को black list में रखने की पक्ष में नहीं है उसको consider नहीं कर रहे हैं यानि कि अपनी कार्य सूची जो उसको list दिया गया था वो पूरा नहीं कर पाया उसमें failure रहा इसके बावजूद despite मतलब इसके बावजूद यह फिट यह president has made उन्होंने यह असपस्ट रूप से कहा है कि that they are not considering place in Pakistan on the black list वो पाकिस्तान को black list में रखने के पक्ष में नहीं है as they say जैसा कि उन्होंने कहा it continues to cooperate वो कहते हैं कि यह सहयोग जारी रखना चाहिए cooperate करना चाहिए अब सोचिए एक तरफ तो वो terror funding के मामले में आतंगवाद को बढ़ावा देने के मामले में दोसी पाया गया यहां तक कि अभी पिछले paragraph में हम लोगों ने पढ़ा कि वहां के जो leaders हैं वो भी पाकिस्तानी court ने उनको convicted यानि अफ्राधी कोसित कर दिया है पे नहीं रखेंगे और उनको continuous to cooperate उनको हमेशा सहयोग देना जारी रखना चाहिए कितना दोहरा रवाईया है on the other hand और दूसरी तरफ से या दूसरे आद से the FATF has also said FATF ने ये भी कहा है that it will not remove वहाँ उसे remove नहीं करेगा हटाएगा नहीं कहां से पाकिस्तान को हटाएगा नहीं from the gray list वहाँ पाकिस्तान को gray list से भी नहीं हटाएगा कितना दोहरा रविया क्यों black list में भी नहीं डालेगा और gray list से भी नहीं अटाएगा despite the country completing 26-27 आप the original task it was assigned इसके लामा बावजूद कि उस पाकिस्तान जैसे country ने सिर्फ 26-27 टास्क की ही पूरा किये हैं जो कि उसको सौपे गए थे पूरे करने के लिए the actions open the world body यह जो actions है किसका action यह FATF के बारे में कहा गया है कि जो action है FATF का open है the world body पूरे संसार की body के सामने पूरे संसार के सामने यह open है to accusations of politicizing the process both from those who would like to see tough action for non-compliance by Pakistan and from Pakistan itself which has accused India of turning the technical process into a political one by targeting Pakistan यानि कि यह कहा जा रहा है the action जो भी action है open the world body पूरी दुनिया के सामने open है to accusations जो आरोप है politicizing में यानि राजनीती करड के the process जो उसकी प्रक्रिया है both from those दोनों who would like to see जो की देखना चाहते हैं देखना पसंद करेंगे क्या tough action strict action for non-compliance by Pakistan जो की पाकिस्तान के द्वारा गैर अनुपालन हुआ है उसके खिलाब कारवाई देखना चाहते हैं as a result यहाँ था non-compliance by Pakistan non-compliance मतलब होता गैर अनुपालन and from Pakistan itself और पाकिस्तान के द्वारा जो पाकिस्तान से ही जिसने political one by targeting पाकिस्तान इंडिया of turning the technical process जिसने इंडिया पर ये आरोप लगाया है इंडिया पर ये काया कि वो तक्नीकी pressure के द्वारा पाकिस्तान को target करता है उसके खिलाब पूरी world body देख रही है कि क्या tough action होता है वो देखना पसंद करेंगे would like to see as a result as a result the FTF must staff kicking must staff kicking का मतलब यहां होगा वैसे तो kicking का मतलब होता है कि लात मारना लेकिन यहां उसको हमीं इस तरीके से नहीं लेंगे तो यहां यह करेंगे कि एक कहावत as a result नतीजन या परेडाम सरूप the FTF staff kicking the proverbial proverbial मतलब बताया है कहावत होती है can down the road जो FTF को अपनी कहावत को बंद कर देना चाहिए उस कहावत को यानि कि लात मार देना चाहिए क्यों कौन सी कहावत को कि हम terror funding करने वाले के खिलाफ action लेते है ऐसा उसने कुछ किया नहीं क्योंकि पाकिस्तान का नतीजा सामने ही है it must ensure that the investigation आप पाकिस्तान is not an open-ended process it must ensure या सुनिशित किया जाना चाहिए that the investigation कि जो खोज जो चानबीन चल लही है जो जाच चल लही है आप पाकिस्तान, पाकिस्तान की is not नहीं है an open-ended process एक खुली प्रक्रिया जो पाकिस्तान के खिलाब जाच चल रही है पाकिस्तान की जाच चल रही है वह एक खुली प्रक्रिया नहीं है या सुनिशित किया जाना चाहिए and is brought to a credible and effective conclusion at the earliest and it brought to और यह होना चाहिए लाया जाना चाहिए a credible यानि विश्चुसनी and effective of प्रभावी निसकर्स at the earliest जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी इसका एक विश्चुसनी और प्रभावी निसकर्स आना चाहिए लाना चाहिए in light of the development in Afghanistan अगर हम अफगानिस्तान के development में देखे and concern over the growth of transitional terror groups अभी आपने देखा होगा पढ़ा भी होगा कि वहाँ अफगानिस्तान में कैसे तालिवानियों ने अपनी सरकार बना लिया है तो वहाँ का जो development है जो वहाँ का terror groups such as al-qaeda and as well as JEM and LAT जैसे मुहमद and लस्करे तोईवा टेकिंग एडवांटेज आप दा तालिवान टेक ओवर तालिवान को टेक ओवर करी लिया है to build new safe heavens and financing network बिल्ड करने के लिए बनाने के लिए new safe heavens new safe heavens and financing network यानि कि आतंकवादी समोहों को funding देने के लिए इसका निर्माड करने के लिए एक साथ हो रहे है it is particularly important that the FATF keep its commitment from 2001 when it added terror financing to its mandate to prevent all terror groups from accessing these funding networks यानि FATF को निश्चित करना चाहिए it is particularly important यहाँ आवश्चक है विशे इस रूप से कि FATF को अपने commitment को ध्यान में रखते हुए निश्चित करना चाहिए कि जो आतंकवादीयों के खिलाफ funding network पहुचा रहे हैं उसको रोकना चाहिए और अपनी प्रतिवधता को commitment को बनाए रखना चाहिए क्योंकि अभी अफगानिस्तान में तालिबानियों की सरकार हो गई है और वो एक नई terror funding के लिए scheme बनाएंगे ही नई terror funding को पहुचाएंगे ही तो इस editorial का सारांस यही है कि या basically terrorism को ले करके था FATF क्या है यह आपको पता चल गया FATF का पाकिस्तान के खिलाफ क्या रवया है यह भी पता चल गया FATF का दोहरा रवया कैसा है यह भी पता चल गया एक तरफ तो कहता है कि हम उसको black list में नहीं डालेंगे पाकिस्तान को और दूसरी तरफ यह कहता है कि उसको हम grey list से नहीं अटाएंगे तो क्या है कैसा है सब कुछ आपको पता चल गया तो इस editorial में इतना ही next editorial आपका climate को ले करके था ही आपको बता ही दिया हूँ तो दोस्तों तीसरा editorial भी आपका climate को ले करके ही था और यह वाला तो आपको पढ़ना नहीं क्योंकि यह political way से ले करके है कीजिएगा वहाँ आपके समस्या का समाधान जरूर किया जाएगा और जो सेस बचे हुए editorial है उनको पढ़िएगा अगर उसको पढ़ने में कोई समस्या होती है तो फिर हम next day आपको उसका solution जरूर बताएंगे तो दोस्तों इस video lecture में इतना ही आप हमारे साथ बने रहिए और अपनी पढ़ाई को अच्छे तरीके से चलाते रहिए कल फिर मिलेंगे एक नए positive vibes के साथ एक नए editorial के साथ एक नए उर्जा के साथ और एक नए positive express के साथ तब तक के लिए thank you so much keep stay